ओके, अच्छा, इससे पिछले सेशन में हमने डिस्कस किया था कि हम सप्लायर को किस तरह फाइंड करते हैं, ठीक है। इसके बहुत ज़्यादा तरीके हैं जिसके थ्रू हम सप्लायर को फाइंड करते हैं। तो उम्मीद करता हूँ मैंने जितने भी तरीके आप लोगों को बताए हैं तो वन बाय वन आप लोगों ने इस पर प्रैक्टिस किया होगा, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है। अगर आप इन स्टेप को समझते हो या इन स्टेप पे आपका एक्सपीरियंस मतलब ज़्यादा है तो इट मीन्स आपको amazon Wholesale बिजनेस का 90% काम आता है, ठीक है। अगर आपको इसमें क्लियर ना हो, यानी आपको बहुत ज़्यादा चीज़ें इसमें क्लियर ना हो, ठीक है, तो आप WhatsApp ग्रुप में आप आ, पूछ सकते हो, जो भी आपकी क्वेरी होंगे हम इंशाल्लाह आपको सॉल्व करेंगे, ठीक है। लेकिन ये बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने आप लोगों को बताया है, तो कोशिश करें जो वीडियोस मैंने रिकॉर्ड किया है और आप लोगों को सेंड किया है तो कोशिश करें कम से कम तीन मरतबा तो ज़रूर देखें। ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, वो दो घंटों का जो वीडियो है वो स्किप करते हैं और कहते हैं कि यार अभी इतना लंबा वीडियो कौन देखेगा, ठीक है ना। तो अगर आपको लगन हो amazon से तो फिर आप इन चीज़ों को अगर ये दो घंटे क्या, ये अगर दस घंटे भी होंगे ना तो आप इसको देखोगे, ठीक है। स्टार्ट में जब मैंने Amazon Wholesale को स्टार्ट किया था तो यकीन करें मुझे किसी चीज़ का भी समझ नहीं आ रहा था। आप तो माशाल्लाह बहुत अच्छे हो क्योंकि आप लोगों को जब मैं कोई सवाल पूछता हूँ तो आप लोग जवाब भी देते हो, कम से कम आपको कुछ ना कुछ नॉलेज तो है ना। यकीन करो जब मैंने स्टार्ट किया था तो मुझे ये भी पता नहीं था कि डिस्ट्रीब्यूटर और होलसेलर में क्या फ़र्क होता है या डिस्ट्रीब्यूटर होता क्या है, हम इसको यूएस में फाइंड किस तरह करते हैं, हम तो पाकिस्तान में बैठे हुए। जब सेशन अक्सर मैं आ, ये यूट्यूब पे वीडियोस होते थे, जब मैं उसको देखता था तो यकीन करो मुझे दो तीन वीडियो, एक वीडियो में तीन तीन मरतबा देखता था क्योंकि मुझे समझ ही नहीं आ रहा था, ठीक है ना। तो इसलिए मैं बार बार एक चीज़ आपको बोल रहा हूँ बार बार कि काइंडली आप जो है वीडियोस को दो से तीन मरतबा ज़रूर देखें, तभी आपको इन चीज़ों का समझ आएगा, राइट। तो आप अगर इससे आप गो थ्रू करोगे तो यकीन करो आपका 90% काम तो क्लियर हो जाएगा, क्योंकि इसमें सब काम तो सप्लायर है। आप सप्लायर से सप्लायर को ढूंढो, उससे कंटेक्ट करो, दैट्स इट, उससे प्रोडक्ट लो, amazon को शिप करो, amazon इसको पिक पैक एंड शिप करेगा, सही है। तो इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ थी वो जो है ना वो लास्ट सेशन था। तो कोशिश करें लास्ट सेशन को आप दो से तीन मरतबा मजीद देखें, अगर आप चाहते हो कि मैं amazon में एक्सपर्ट होना चाहता हूँ तब। अगर आप इसको सिंपल लेवल में सीखना चाहते हो तो इट्स ओके, आप बस इसको एक मरतबा यानी बस आप इसको देख लो, बस इसको ख़त्म करो, फिर आप ये गिला ना करो कि मुझे Amazon Wholesale के बिजनेस का पता नहीं है, राइट।
ओके, आज का जो सेशन है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए बिकॉज लास्ट सेशन जो था और आज का जो सेशन है बिल्कुल लिंक्ड है, ठीक है। क्योंकि उस सेशन में हमने बताया था कि हम सप्लायर को फाइंड किस तरह करते हैं, इस सेशन में हम आपको बताएंगे कि उससे हम कंटेक्ट किस तरह करेंगे, ठीक है, विच इज़ वेरी इंटरेस्टिंग। आज का जो टॉपिक है ना, जो सेशन है, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है, ठीक है ना। तो फॉर एग्जांपल आपने डिस्ट्रीब्यूटर को फाइंड किया, तो अब आप उससे कंटेक्ट किस तरह करोगे, बिकॉज आप तो पाकिस्तान में बैठे हुए हो। अब पाकिस्तान का बंदा यूएस के सप्लायर से माल लेता है, amazon शिप करता है, ठीक है। तो ये बहुत ही इंसेन होता है उन स्टूडेंट के लिए जो कि न्यूबीज होते हैं। तो इंशाल्लाह आज की इस वीडियो में हम आपको प्रैक्टिकल बताएंगे कि हम सप्लायर को फाइंड करने के बाद कंटेक्ट किस तरह करते हैं, राइट। आप कंटेक्ट करने के कितने तरीके हैं, सही है। कंटेक्ट करने के वैसे तो मैंने यहाँ पर पांच तरीके बताए हैं, बहुत ज़्यादा तरीके हैं। आपको जब मैं प्रैक्टिकली अभी दिखाऊंगा तो आपको बिल्कुल समझ आ जाएगा कि how can we contact with a supplier, right. सबसे पहले जो जिस मतलब जो तरीका है वो है रजिस्टर इन वेबसाइट। सबसे पहले हम उसके साथ रजिस्टर होते हैं उस सप्लायर के साथ, ठीक है। उसके बाद जो दूसरा तरीका है वो है ईमेल भेजना। अब ईमेल हम किस तरह भेजेंगे वो भी मैं आपको प्रैक्टिकली समझाऊंगा, ठीक है। ईमेल के थ्रू हम क्या करते हैं, हम सप्लायर के साथ कांटेक्ट करते हैं। तीसरा है फॉर्म। फॉर्म हमें सप्लायर भेजता है कि काइंडली आप इसको फिल करें, तो उसको फिल करने के बाद हम इसको वापस भेजते हैं, जिसके थ्रू हम उससे कांटेक्ट करते हैं, राइट। इसके अलावा फिल ब्लैंक कॉलम ये भी मैं आपको बताऊंगा अभी जब हम इसको प्रैक्टिकल करेंगे। And the last one which is phone number, which is very very important, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और कोशिश करो आप सबसे ज्यादा यूजेज जो है, यानी 90% यूजेज आप फोन नंबर पे करो। कॉल करो डायरेक्ट सप्लायर को, आपको उसी टाइम पता चलेगा कि ये जो सप्लायर है मुझे अप्रूवल देता है कि नहीं, अकाउंट मेरे साथ ओपन करता है कि नहीं, ठीक है। तो कोशिश करना है आपने कि आप फोन नंबर जो है यूज करो, यानी आप फोन कॉल करो सप्लायर को, which is the best way, ठीक है। अब न्यूबीज के जहन में एक सवाल पैदा होगा कि भाई हमारा तो पाकिस्तान का फोन नंबर है, हम कैसी सप्लायर हम किस सप्लायर से बात करेंगे जब वो यूएस में होते हैं। तो देखिए हम इसके लिए वर्चुअल नंबर बाय करते हैं यूएस का, ठीक है। तकरीबन पंद्रह डॉलर का आपको पड़ेगा पूरे साल का, पूरे साल का आपको पंद्रह डॉलर का एक यूएस का नंबर पड़ेगा वर्चुअली, जिसको आप इजीली बाय कर सकते हो। आप यूट्यूब पे सर्च करो कि हम यूएस का नंबर किस तरह परचेस कर सकते हैं, ठीक है, तो वो आपको शो करेगा कि आप वाइकी के जरिए कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा और भी बहुत ज्यादा तरीके हैं जिसके थ्रू आप कॉल कर सकते हो यूएस के सप्लायर को।
वाई की एक ऐप है वी वाई के ई, ये एक ऐप है, अगर आप इसको प्ले स्टोर पे सर्च करोगे तो ये आएगा। इसमें एक नंबर मौजूद होगा जिसको आप बाय करोगे यूएस का नंबर, फिर उसी नंबर पे आप अपना WhatsApp ग्रुप WhatsApp भी बना सकते हो, ठीक है, और उसके थ्रू आप सप्लायर से कंटेक्ट भी कर सकते हो, सही है। amazon जब आपसे यूएस का नंबर मांगेगा तो आप उस वहां पर आप यूएस का नंबर भी दे सकते हो जिसको जिस पे आपको ओटीपी आएगा, सही है। तो phone number is very compulsory. Okay, अब इनको हम प्रैक्टिकली करेंगे कि प्रैक्टिकली हम वन बाय वन सप्लायर से कंटेक्ट किस तरह करते हैं। So let's start. Let suppose यहाँ पर मेरे पास एक सप्लायर है, मैं स्क्रीन शेयर करता हूँ एक सेकंड। सप्लायर का नाम है लेट सपोज एडवांस डिस्ट्रीब्यूटर, ठीक है। ये सप्लायर लेट सपोज आपने फाइंड कर दिया, आप रिसर्च कर रहे थे और रिसर्च में आपको ये डिस्ट्रीब्यूटर मिल गया, ठीक है। तो अभी आपके माइंड में एक सवाल पैदा होगा डिस्ट्रीब्यूटर के माइंड में कि अब हम इससे कंटेक्ट किस तरह करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले जो है देखो आप यहाँ पर, यहाँ पर फोन नंबर है, गेट इन टच, ये जो है यूएस का फोन नंबर है, ठीक है। आपके पास जब वाइकी का नंबर आ जाएगा यूएस का, ठीक है, तो आप वहां पर इस तरह सेम कॉल कर सकते हो जिस तरह आप अपने मोबाइल से किसी दोस्त को कॉल करते हो, ठीक है। तो आप बिल्कुल सेम तरीका अपना सकते हो इस अपने जो आपके पास जो वर्चुअल नंबर होगा यूएस का, उसके थ्रू आप इस नंबर को कॉल कर सकते हो। तो ये जो डिस्ट्रीब्यूटर है एडवांस डिस्ट्रीब्यूटर, इसका जो सेल मैनेजर है वो कॉल उठाएगा, वो आपसे बात करेगा, सही है, वो आपसे बात करेगा। आप उनको कहोगे इंग्लिश में कि मेरा नाम अहमद है और मैं जो है फला एलएलसी का जो है ओनर हूँ, ठीक है, मैं टेक्सास में बेस्ड हूँ और मैं चाहता हूँ कि मैं आपके साथ होलसेल अकाउंट ओपन करूँ। हम बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड है कि हम आपके साथ अकाउंट ओपन करें बिकॉज आपके पास जो प्रोडक्ट्स है वो बिल्कुल हमारे क्राइटेरिया के मुताबिक है, ठीक है। इसके अलावा आप इसको ये भी बताओ कि हमारे पास अपना ऑनलाइन स्टोर है जिसमें हम आपकी प्रोडक्ट्स को सेल करेंगे। इसके अलावा हमारे पास जो है कम्युनिटी सेंटर भी है मुख्तलिफ, यानी फॉर एग्जांपल मैं एक शहर में रहता हूँ जिसका नाम है आस्टन यूएस में, हम उसको ये कभी भी नहीं बताएंगे कि हम पाकिस्तान में रह रहे हैं, ठीक है। हम उसको ये बताएंगे कि हम टेक्सास में रहते हैं, टेक्सास में एक शहर है जिसका नाम आस्टन है फॉर एग्जांपल, और वहां पर मुख्तलिफ कम्युनिटीज है आस्टन में जिसको हम आपकी ये प्रोडक्ट सप्लाई करते हैं। तो काइंडली आप हमारे पास अकाउंट ओपन करें या हमारा अकाउंट अपने पास ओपन करें, राइट। तो अगर एडवांस डिस्ट्रीब्यूटर मानेगा आपकी बात को, आप उनको कन्विंस करोगे तो ये क्या करेगा, ये आपको अप्रूवल दे देगा, ठीक है। अप्रूवल किस तरह देता है, मैं आपको कुछ ईमेल अभी शो करूंगा कि ये ईमेल के थ्रू किस तरह आपको अप्रूवल देते हैं, सही है। वो मैं अभी आपको सब कुछ प्रैक्टिकली समझाऊंगा। देखिए इसके बाद जो है आप देख सकते हो कंटेक्ट अस।
यानी हमसे राब्ता करो। आप इससे राब्ता करोगे तो आप यहाँ पर इसको अलग टैब में ओपन करोगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको मजीद इंफॉर्मेशन दिया गया है। यहाँ पर इसका जो है आ, ये देख सकते हो, ये इसका एड्रेस है forty nine forty nine N हाँ R dot Chicago I L triple six, हाँ। तो ये जो है इसका एड्रेस है, ठीक है। इसके अलावा ये जो फ़ोन नंबर है ये ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया है। And one of the most important thing is email. आपने क्या करना होगा, आपने इस ईमेल को कॉपी करना होगा। किस तरह, अभी देखो मैं इसको यहाँ से कॉपी करता हूँ, ठीक है। अब मैंने इसको कॉपी किया, अब मैं इसको मेल किस तरह करूंगा। मेल करने के दो तरीके हैं। एक तो है कि आप अपनी जीमेल से मेल करो इसको, सही है, यानी दिल जले at the rate of Gmail dot com. और दूसरा है प्रोफेशनल ईमेल, जैसे info at the rate of economist trade dot com. तो आप क्या समझते हो कि मुझे जो सप्लायर है वो मुझे जीमेल पे जवाब देगा या सेल्स जो इन्फो है उस पे जवाब देगा? वो कभी भी आपको दिल जले या शिठूर पे जवाब नहीं देगा, ठीक है ना। वो आपको प्रोफेशनल ईमेल पे ही जवाब देगा। अब प्रोफेशनल ईमेल क्या होता है और इसको हम किस तरह बाय करते हैं, ये जब आप एलएलसी बनाओगे तो एलएलसी वाला बंदा ही आपके लिए प्रोफेशनल ईमेल भी बनाएगा, वेबसाइट भी बनाएगा, एलएलसी भी बनाएगा, ईआईएन नंबर, ये सब चीजें आपके लिए जो है एलएलसी वाली बना देंगे, ठीक है। आप इसको खुद भी बाय कर सकते हो। आप यूट्यूब पे वीडियो देखो कि how to buy this, वो आपको क्लियरली बता देगा, आप खुद भी बाय कर सकते हो, सही है। लेकिन अगर आपके पास टाइम नहीं है, आप फर्स्ट टाइम कर रहे हो, तो आप कभी भी खुद बाय ना करो फर्स्ट टाइम, बिकॉज आपको बहुत ज्यादा डिफिकल्टीज का सामना करना पड़ेगा, राइट। तो करना आपने क्या है कि आपने प्रोफेशनल ईमेल लेना है। अब प्रोफेशनल ईमेल किस तरह होता है वो अभी मैं आपको प्रैक्टिकली समझाता हूँ। आपने सबसे पहले इसको कॉपी करना होगा ईमेल को, ठीक है। अभी मैं आपके साथ स्क्रीन को शेयर करता हूँ। मेरे पास एक ईमेल है, ओके, ये आप देख सकते हो, ये एक मेरे पास वेब मेल है, ठीक है, जिसके थ्रू मैं सप्लायर के साथ कांटेक्ट करता हूँ। ये देखो, मैं अपने जो है ना डेटा भी आप लोगों को दिखा रहा हूँ, लेकिन है चलो चाहता हूँ कि आप लोगों को समझ आ जाए। अच्छा, अब मैंने ईमेल किस तरह करना होगा, मैं यहाँ पर जाऊंगा कंपोज पे, कंपोज पे मैं क्लिक करूंगा, ठीक है। फ्रॉम, यानी ये ईमेल किस बंदे से जा रहा है, ये तो ये मेरा ईमेल है। देखो sales at the rate of Ahab enterprise dot com, ठीक है, ये मेरा ईमेल है sales at the rate of Ahab enterprise dot com. अब कह रहा है कि टू, यानी किसको आप भेज रहे हो, तो मैं यहाँ पर उसका ईमेल यहाँ पर पेस्ट करूंगा, ठीक है, sales at the rate of advance distributor dot com, right. अब यहाँ पर मैं सब्जेक्ट में क्या लिखूंगा, सब्जेक्ट में मैं लिखूंगा कि इंटरेस्टेड इन होलसेल अकाउंट या interested in purchasing in bulk quantity, मैं चाहता हूं कि मैं आपसे बल्क क्वांटिटी यानी होलसेल की तादाद में आपसे प्रोडक्ट लूँ, ये इसका सब्जेक्ट लाइन है, ठीक है। यहाँ पर आपने क्या लिखना है, एक टेम्पलेट मैं अभी आपको दिखाऊंगा, ठीक है, जिससे आप वो टेम्पलेट कॉपी करेंगे और यहाँ पर इसको पेस्ट करेंगे। जब आप इसको पेस्ट करोगे तो यहाँ पर आप सेंड के बटन पे क्लिक करोगे, ठीक है। तो जब आप इसको सेंड करोगे तो ये ईमेल इन लोगों के पास जाएगा। किन के पास जाएगा? एडवांस डिस्ट्रीब्यूटर के पास जाएगा, ठीक है। तो एडवांस डिस्ट्रीब्यूटर अगर अच्छा डिस्ट्रीब्यूटर है तो वो आपको रिप्लाई करेगा कि ओके आपका अकाउंट अभी अप्रूव हो जाएगा, ठीक है। किस तरह वो आएगा ईमेल मैं आपको दिखाता हूँ। तो ईमेल सेंड करने का यही तरीका था, ठीक है, जो मैंने आपको बता दिया। अब मैं आपको फॉर एग्जांपल एक ईमेल दिखाता हूँ। हाँ, इस तरह का एक ईमेल होगा, लेट सपोज इस तरह का एक ईमेल होगा कि thanks for creating an account with Keratin Complex to activate your account click on the following, right. तो ये लोग भी आपको इसी तरीके से एक ईमेल भेजेंगे, वो जरूरी नहीं है कि यही ईमेल हो, वो डिफरेंट तरीके से भेजेंगे, लेकिन आपको सिर्फ बताएंगे कि आपका अकाउंट अप्रूव हो चुका है या अप्रूव नहीं हो चुका है। या आपसे जो रिक्वायरमेंट मांगता है, फॉर एग्जांपल वो आपसे कहता है कि मुझे ई I N number send करो या मुझे रिसेल सर्टिफिकेट सेंड करो, तो आपने क्या करना होगा, आपने रिप्लाई करना होगा, ठीक है। और आपको जो बंदा एलएलसी का सब चीजें वो जो डॉक्यूमेंट्स होंगे आपके पास, आप इसको यहाँ पर अटैच करें, अटैच पे क्लिक करें यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ से आपके पास जितनी भी फॉर्म है वो इसको सेंड करें, बस बात खत्म। यहाँ पर इसको सेंड करें तो इसको मतलब ईमेल जाएगा, तो जितनी भी रिक्वायरमेंट्स है उनके आप पूरी करते हो तो it means कि वो आपको अप्रूवल दे देगा, राइट। तो मैंने आपको यहाँ पर बता दिया कि हम ईमेल को किस तरह सेंड करते हैं और ईमेल को रिसीव किस तरह करते हैं। तो ये सारे आप देख सकते हो, ये सारी ईमेल्स है, मैंने ईमेल किया है तो इन लोगों ने मुझे बाद में रिप्लाई किया है इन ईमेल्स पे, सही है। तो इसी तरीके से आपने ये प्रोसेस करना होगा। उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी। ओके, इसके अलावा जब आप इसको मेल करते हो तो आप कोशिश करो डेली इसको कम से कम आ, तीन दिन तक आप इसको मेल करते जाओ, because इन लोगों के पास बहुत ज़्यादा मेल्स आते हैं तो आपका जो मेल है ना कभी कभार वो स्किप भी हो जाता है। तो फॉर एग्जांपल आज आपने मेल कर दिया तो कल नहीं परसों अगेन मेल करो, ठीक है, फिर एक दिन छोड़ो फिर उसको मेल करो, तीन दिन यानी यके बाद दीगरे आप इसको मेल करते जाओ। लेट सपोज ये आपको मेल का जवाब नहीं देता तो फिर आपने क्या करना होगा, फिर आप इसको कॉल करें। आप दो तरीकों से कर सकते हो, आप पहले इसको कॉल करो या आप बाद में इसको कॉल करो, वो आप पे डिपेंड करता है। मैं क्या करता हूँ, मैं सबसे पहले ईमेल को भेजता हूँ, एक दिन वेट करता हूँ, उसके बाद मैं इसको कॉल करता हूँ। लेट सपोज वो कॉल पे आपको बताए कि आपने मुझे मेल किया है तो मैं उसको बार बताऊंगा कि नहीं मैंने तो मेल नहीं किया है। तो सबसे बेस्ट ऑप्शन ये है कि आप सबसे पहले मेल भेजो, एक दिन वेट करो, फिर उसके बाद क्या करो, उसके बाद इसको कॉल करो, ठीक है। अगर आप डायरेक्ट कॉल करोगे तो वो बताएगा कि यार आपने मुझे मेल किया है, आपने वो अकाउंट ओपन किया है कि नहीं, तो वो आपसे बहुत ज़्यादा सवाल पूछेंगे, सही है। तो आप कोशिश करो मेल करो, उसके बाद आप इसको कॉल करो। तो ये तरीका है किसी भी डिस्ट्रीब्यूटर के साथ कंटेक्ट करने का, लेकिन सिर्फ ये एक तरीका नहीं है, मैं अभी आपको और भी तरीके से सिखाऊंगा, ठीक है। ओके, इसके अलावा लेट सपोज एक दूसरा डिस्ट्रीब्यूटर है, आ, कौन सा डिस्ट्रीब्यूटर बताऊं, चलो एक अच्छा डिस्ट्रीब्यूटर मैं आपको बताता हूँ, वैल्यू होलसेल। एक एक डिस्ट्रीब्यूटर पचास डॉलर का है, लेकिन यार आप मजे करो यार। ये एक डिस्ट्रीब्यूटर है, ठीक है। आप देखो हर एक डिस्ट्रीब्यूटर का जो है ना अलग अलग इंटरफेस होता है, यानी जो इसका डैशबोर्ड होता है ना वो अलग अलग होता है। इसका ये फोन नंबर है, ठीक है, ये इसका ईमेल है। हाँ, अभी देखो customer login become a customer, आप हमारे कस्टमर बनो, ये कह रहा है आपको। तो कितने तरीकों से आप इसके साथ कंटेक्ट करोगे? देखो जितनी ज्यादा तरीकों से आप इनको एक्सेस करोगे तो उतने ही चांसेस ज्यादा है कि ये लोग आपको अप्रूवल दे, राइट। यानी जितना आप ज्यादा एक्सेस करने की कोशिश करोगे एक डिस्ट्रीब्यूटर को, उतना ही वो चांसेस है कि वो आपको अप्रूवल दे। ऐसा नहीं है कि आपने सिर्फ एक ईमेल कर दिया और अभी आप बैठे हो और सोच रहे हो कि ये कब कब मुझे रिप्लाई करेगा, इस तरह नहीं होता। आप कोशिश करो मुख्तलिफ तरीकों से इसको कंटेक्ट करो। अब देखो मैं कितने तरीकों से इस बंदे से कंटेक्ट करता हूँ। अभी आप ये जो सीन है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी आप इसको देखो। सबसे पहले मैंने क्या करना है, इसको ईमेल करना है, इन्फो एट द रेट आप इस ईमेल को मैं कॉपी करूंगा, वापस जाऊंगा, अगेन मैं आपको एक मरतबा शो करता हूं ताकि आप लोग समझें। कंपोज पे क्लिक करूंगा, ठीक है, यहाँ पर मैं टू यहाँ पर क्लिक करूंगा, इसको मैं सब्जेक्ट लाइन में क्या करूंगा, इंटरेस्टेड इन होलसेल अकाउंट। यहाँ पर मेरे पास जो टेम्पलेट होगा जो मैं आप लोगों को सेंड करूंगा अभी, वो आपने कॉपी करना होगा, यहाँ पर पेस्ट करना होगा। उसमें आपने ये लिखना होगा कि भाई हम एक कंपनी है और हम चाहते हैं कि आपके साथ एक होलसेल अकाउंट ओपन करें, ठीक है। इसके बाद क्या करना है, आपने इसको सेंड करना है। तो ये आपको रिप्लाई करेगा विद इन वन और टू डेज, ठीक है। अगर रिप्लाई ना करे then what is the next step? The next step is कि आप इसको कॉल करें, राइट। ये है दूसरा तरीका, यानी पहला तरीका है हम इसको मेल करेंगे, दूसरा तरीका है हम इसको कॉल करेंगे। तीसरा तरीका क्या है, देखो यहाँ पर लिखा है बिकम अ कस्टमर, हम इस पे क्लिक करेंगे। ओके, इस पे मैंने क्लिक कर दिया। अभी कह रहा है कि फर्स्ट नेम क्या है, लास्ट नेम क्या है, फोन नंबर क्या है, ईमेल एड्रेस का क्या है और how did you hear about us. तो आपने इनको फिल करना होगा। लेट सपोज मैं इसको ओपन करता हूँ, ये मेरे पास ऑलरेडी है। मैं लिखता हूँ कि मैंने आ, मेल देखा था आप लोगों का, ठीक है। आप यहाँ पर गूगल भी लिख सकते हो कि मैंने गूगल से आपका जो एड है वो देखा था। इसके बाद कंटिन्यू करो। अब ये आपको बता रहा है कि what type of businesses are you. आप इसको सिंपली बताओ कि you are e commerce seller. इसके बाद कंटिन्यू करो, सुपर मार्केट, एक्सपोर्टर, होलसेलर। आप इसको बताओ कि हम होलसेलर हैं, ठीक है। ये आपसे और भी चीज़ें मांग रहा है, सब्र करो, इसमें मैं दूसरा सेलेक्ट करता हूँ। ओके, देखो मैंने ई कॉमर्स पे सेलेक्ट कर दिया, सेलेक्ट कर दिया। इसके अलावा ये कह रहा है कि business sell products on Amazon पे, मैं कह रहा हूँ कि ओके, यहाँ पर मैं कंटिन्यू करूँगा। Okay, no this is one of the important stage, right. ये कह रहा है कि आपकी बिजनेस का नाम क्या है। जाहिर बात है जो एलएलसी आपने बनाई है आपने यहाँ पर बिजनेस का नाम एंटर करना होगा। ये आपसे कह रहा है कि आपका ईआईएन नंबर क्या है। ईआईएन मींस कि पाकिस्तान में जिस तरह आईटीआईएन नंबर होता है, ठीक है। ये आपको सारा का सारा सर्विस प्रोवाइडर करेगा जिससे आप एलएलसी बनाओगे, ठीक है ना। एलएलसी जो भी बंदा आपके लिए बनाएगा ये सारी डिटेल आपको वो प्रोवाइड करेगा। तो आपने यहाँ पर ईआईएन नंबर लिखना है, राइट। इसके अलावा स्ट्रीट नंबर, जो स्ट्रीट एड्रेस होगा वो भी आपको एलएलसी वाला सर्विस प्रोवाइडर दे देगा, तो आपने वो इस यहाँ पर एंटर करना होगा, ठीक है। फ़ोन नंबर, पोस्टल कोड सब फिल करने के बाद आप इसको बताओ कि I am not a robot and इसके बाद सबमिट के बटन पे क्लिक करो, तो ये सबमिट हो जाएगा। तो इन लोगों को एक ईमेल जाएगा दूसरा, जिसके बाद ये आपसे कांटेक्ट करेंगे, राइट। तो यहाँ पर ये नहीं हो रहा because मैंने ये इंटर नहीं किया इसलिए। तो ये तीसरा तरीका था जिसके थ्रू हम एक डिस्ट्रीब्यूटर के साथ अकाउंट ओपन करते हैं, ठीक है। अब डिस्ट्रीब्यूटर की विश है कि वो हमें अप्रूवल देता भी है कि नहीं। हर डिस्ट्रीब्यूटर आपको अप्रूवल नहीं देता, हर डिस्ट्रीब्यूटर आपको अप्रूवल नहीं देता, हर होलसेलर आपको अप्रूवल नहीं देता, हर ब्रांड आपको अप्रूवल नहीं देता। कुछ ऐसे ब्रांड डिस्ट्रीब्यूटर होलसेलर होते हैं जो कि आपको अप्रूवल देता है। तो आपको किस तरह पता चलेगा ये मुझे भी नहीं पता, ठीक है ना। आपने एक एक बंदी से डिस्कस कर, सॉरी, एक एक होलसेलर से राब्ता करना होगा। फॉर एग्जांपल आप दिन की 20 ईमेल सेंड करते हो 20 मुख्तलिफ होलसेलर को या डिस्ट्रीब्यूटर को, लेट सपोज, तो 20 में कम से कम दो या तीन ऐसे डिस्ट्रीब्यूटर होंगे जो आपको अप्रूवल देंगे। समझ आ रही है मेरी बात? फॉर एग्जाम्पल एक सेकंड मैं आपको स्क्रीन शेयर करता हूं ताकि आप लोगों को समझ आ जाए।
फॉर एग्जाम्पल आप दिन में 20 ईमेल करते हो, लेट सपोज, या आप 40 ईमेल करते हो, तो इसका जो परसेंटेज है वो 5% से भी कम है। अगर आप 40 ईमेल करते हो तो उसमें से आपको 2 या 3 होलसेलर ही या डिस्ट्रीब्यूटर ही आपको वापस ईमेल करेगा। ज़्यादातर जो होलसेलर होते हैं वो आपको ईमेल करता भी नहीं। तो आपने डिसहर्ट नहीं होना, बिकॉज मैं इसलिए बार बार कह रहा हूँ कि ये बहुत पेशेंस का काम है। amazon Wholesale में बहुत ही पेशेंस दरकार होती है, ठीक है ना। बाज़ औक़ात आप इस तरह भी करोगे कि आप दिन के सौ सौ ईमेल्स भेजोगे लेकिन आपको कोई भी ईमेल रिसीव नहीं होगा, तो आपने डीमोटिवेट नहीं होना, ठीक है ना। आप कोशिश करो मेल करते जाओ, मेल करते जाओ, आपको एक डिस्ट्रीब्यूटर इस तरह मिलेगा कि वो टॉप क्लास होगा। अगर आपको एक भी सही डिस्ट्रीब्यूटर मिल जाए तो आपके लिए वो डिस्ट्रीब्यूटर इनफ है। अब जो मैंने आपको सेल दिखाई है अपने एक amazon अकाउंट का, वो सिर्फ एक ही डिस्ट्रीब्यूटर का था, ठीक है। मैंने मेहनत बहुत की थी इसमें डिस्ट्रीब्यूटर को फाइंड करने के लिए, एटलीस्ट मुझे एक डिस्ट्रीब्यूटर अच्छा मिला तो मैंने उसके साथ प्रोडक्ट चेक कर ली, प्रोडक्ट मैंने देख ली, उसमें जो है एक विनिंग प्रोडक्ट मैंने निकाल दिया। जब मैंने उसको उससे परचेज किया लिस्ट के, तो उस पर सेल आना शुरू हो गई। तो ये इस तरह होता है, ये एक पेशेंस का काम है। ऐसा नहीं है कि आप कल को मुझे मैसेज करते रहो कि सर मुझे तो अप्रूवल ही नहीं मिल रहा, मुझे ये नहीं मिल रहा, मुझे वो नहीं मिल रहा, और काम आपने दस दिन किया होगा। तो इस तरह बिल्कुल नहीं होता। इस चीज़ पे जो है ना आपने पेशेंस रखना होगा। If you have patience, consistency and right direction, तो उसके बाद आप इसमें सक्सेसफुल हो सकते हो। समझ आ रही है? ओके। इसके अलावा मैं एक तीसरा डिस्ट्रीब्यूटर ओपन करता हूँ। मैं चाहता हूँ कि आज ही आपको डिस्ट्रीब्यूटर भी प्रोवाइड करूँ ताकि आप लोगों का गिला ख़त्म हो जाए। ओके, चलो एक एग्जांपल के लिए मैं करता हूँ रिगो होलसेल डॉट कॉम। अब इससे हम अकाउंट कैसे ओपन करेंगे? सबसे पहले तो आप इसका जो क्राइटेरिया है वो रीड करो, यानी अबाउट का सेक्शन रीड करो कि ये कह क्या रहा है, ये मतलब कितने सालों से ये काम कर रहे हैं और इनकी जो रिटर्न पॉलिसी है वो क्या है। इन चीज़ों को आप कोशिश करो इनको आप प्रॉपर तरीके से रीड करते। देखो अबाउट अस, तो मैं अबाउट अस पे क्लिक करूंगा, यानी एक कंपनी के बारे में आपने जानना है तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बिकॉज आप इनके साथ इन फ्यूचर काम करोगे तो आपको इनके बारे में जानना बहुत ही ज़रूरी है। अबाउट में देखो इसने बहुत ही प्रॉपर तरीके से यहाँ पर एक्सप्लेन किया है, तो ये आप देख लो, ठीक है।
इसको देखने के बाद आप देखो न्यू कस्टमर एप्लीकेशन, ये बिल्कुल सिंपल है, आप यही से अंदाजा लगा सकते हो कि जब मैं न्यू हूं तो मैं यहाँ न्यू कस्टमर एप्लीकेशन पे क्लिक करूंगा। अभी देखो ये फॉर्म है, अभी मैंने आपको फॉर्म का जिक्र किया था ना, देखो मैं आपको अगेन शेयर करता हूँ। देखो मैंने यहाँ पर फॉर्म का जिक्र किया, ठीक है। तो फॉर्म किस तरह होता है ये मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ। देखो मैंने कस्टमर एप्लीकेशन पे क्लिक किया, ये मुझे फॉर्म दे रहा है, ठीक है। ये कह रहा है कि इस फॉर्म को फिल करो और इस ईमेल पे मुझे दोबारा सेंड करो। तो मैं क्या करूंगा, मैं इसको डाउनलोड करूंगा यहाँ से, ठीक है। यहाँ पर मैंने इसको डाउनलोड कर दिया। अब जब मैं इसको डाउनलोड करूंगा तो मैं इसको फिल करूंगा। कंपनी नेम क्या है, contact name, email address, phone, fax number, address वगैरह सब कुछ यहाँ पर एंटर करो। जो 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 चीज़ें आपके पास नहीं है, लाइक अभी आपके पास फिक्स नंबर नहीं है, इसको खाली छोड़ दो, ठीक है। ईयर इन बिजनेस, कितने साल हो गए आपके बिजनेस में, आप यहाँ पर लिखो दो साल, ठीक है। ईयर्स एट प्रेजेंट लोकेशन, आप इसको यहाँ लिखो दो साल। टाइप्स ऑफ बिजनेस कौन सा है, मैं लिखूंगा कि सोल प्रोप्राइटरशिप, ठीक है। इसके अलावा जो है आप यहाँ पर अदर नहीं, टाइप्स ऑफ बिजनेस आप यहाँ पर लिखो एलएलसी, अदर पे क्लिक करो एंड यहाँ पर एलएलसी लिख दो, ठीक है। एलएलसी भी लिख सकते हो, सोल प्रोप्राइटरशिप भी लिख सकते हो। इसके अलावा नेचर ऑफ बिजनेस क्या है, तो मैं लिखूंगा कि ऑनलाइन रिटेलर, ठीक है। कंपनी शिपिंग कौन सी है, शिपिंग आपने कोशिश करो स्टार्ट में आपके पास तो शिपिंग का एड्रेस नहीं होता, बाज़ औक़ात कुछ प्रोडक्ट्स आप amazon को डायरेक्ट शिप करते हो तो amazon का एड्रेस तो आप लोगों के पास होता नहीं है। तो आपने क्या करना होगा कि बिलिंग एड्रेस में और शिपिंग एड्रेस में आपने सेम वही एड्रेस लिखना है जो कि आपके पास एलएलसी में होता है। अगेन मैं कह रहा हूँ ये आप नोट करते जाए because ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा और आपका बहुत ही ज़्यादा काम आएगा। ये बहुत मतलब ये है कि जो कम शिपिंग एड्रेस है, शिपिंग एड्रेस मीन्स कि आपने ये माल कहाँ पर शिप करना है, बिलिंग एड्रेस मीन्स कि आपने ये रिसीप्ट हम बनाते हैं किसके नाम पे बनाते हैं, तो दोनों आपने सेम वही एड्रेस यूज करना है जो कि एलएलसी पे आपका एड्रेस होगा, जो एड्रेस आप बाय करोगे यूएस में। फर्दर जब आप कम्युनिकेशन करोगे तो आपने क्या करना है, आपने उसी सप्लायर को कहना है कि भाई आपने जो है शिपिंग एड्रेस को चेंज करना है और बिलिंग एड्रेस सेम है, तो वो वो चेंज कर देगा, वो कोई इशू नहीं है, ठीक है। अच्छा, ओनर में यहाँ पर अपना नाम लिखो, सब कुछ ईमेल वगैरह, सिग्नेचर पे भी यहाँ पर नाम लिखो, अगर सिग्नेचर आप नहीं कर सकते तो आप यहाँ पर अपना नाम लिखो, ठीक है। You must attach your, देखो अभी ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, you must attach your resale certificate with new account application, if you do not attach your resale certificate your account will not be proceed. देखो कितना क्लियर यहाँ पर आपको बता रहा है।
ये आपको बता रहा है कि जब आप इसको फिल करोगे तो ये जब आप हमें भेजोगे तो इसके साथ साथ हमें रिसेल सर्टिफिकेट भी भेज दो। अब what is resale certificate जो कि मैंने आप लोगों को बताया था, मैं अगेन आपको बताता हूँ। रिसेल सर्टिफिकेट क्या होता है? रिसेल सर्टिफिकेट आपको देगा सर्विस प्रोवाइडर, ये सारी चीज़ें आपको सर्विस प्रोवाइडर देगा, तो don't worry, ठीक है। देखो रिसेल सर्टिफिकेट इस तरह का एक सर्टिफिकेट होता है, ठीक है। इसका मतलब ये है कि ये आपको रिसेल करने की इजाज़त देता है, प्लस ये आपको आपका जो टैक्स है ना वो एग्जेम्प्ट होता है। यानी जब आप किसी चीज़ को परचेज करोगे सप्लायर से तो जाहिर बात है आपने इसको टैक्स देना होगा। यूएस में जब भी आप कोई चीज़ को बाय करते हो तो आपने टैक्स देना होगा, लेकिन जब आपके पास रिसेल सर्टिफिकेट होता है तो आप इनको बताते हो कि भाई हम इसको रिसेल पर्पस के लिए करते हैं, तो काइंडली हमें जो टैक्स है वो एग्जेम्प्ट कर दो, वो हमें माफ़ कर दो, सही है। तो आप इसको ये रिसेल टैक्स जो है ना, रिसेल सर्टिफिकेट, आप इसको भेजोगे कहाँ? आप इसको भेजोगे सप्लायर को, तो सप्लायर क्या करेगा, वो आपसे टैक्स चार्ज नहीं करेगा, ठीक है, ओके। तो ये था चौथा तरीका। अब पांचवा तरीका किस तरह है, एक दूसरा डिस्ट्रीब्यूटर वो भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, एक सेकंड। इस डिस्ट्रीब्यूटर के साथ आप अकाउंट ओपन करें, ठीक है, काम करें इसके साथ और कोशिश करें अनगेटेड प्रोडक्ट्स इससे ढूंढ ले, ताकि आप लोगों को साथ में कोई इशू ना हो अनगेटिंग का या इनवाइसेस का, सही है। अब ये है U P D I N C dot net. अभी एक और भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि मैं डिस्कस करने वाला हूँ, ठीक है। अब देखो यहाँ पर है एडवांस डिस्ट्रीब्यूटर जो कि मैंने आप लोगों को बता दिया, ठीक है। अभी यहाँ पर दो तरीके हैं प्रोडक्ट्स को बाय करने के। एक तरीका तो ये है कि यहाँ पर मैं जाऊँगा, लेट सपोज मैं यहाँ पर एक प्रोडक्ट को ओपन करता हूँ, यहाँ पर मैं डब प्रोडक्ट को सेलेक्ट करता हूँ। एक तरीका तो ये है, देखो फॉर एग्जांपल मैं इस पर क्लिक करता हूँ, ये मुझे पसंद आ जाए और ये बिल्कुल क्राइटेरिया के मुताबिक हो तो इसको मैं यहाँ से परचेज करूँ। देखो ये आउट ऑफ स्टॉक है। पिछले सेशन में मैंने इसको बता दिया था आप लोग के इसमें कम से कम थोड़ा बहुत प्रॉफिट था, तो देखो किसी ने इसको परचेज किया है, ठीक है ना। मुझे पता था कि, कि कोई भी बंदा इसको परचेज करेगा, तो it's okay, अच्छा प्रोडक्ट है, सही है। अभी ये आउट ऑफ स्टॉक है तो मैं इसको छोड़ता हूँ, चलो इसको मैं ओपन करता हूँ। अब आप लोगों ने फॉर एग्जांपल हंट किया इस प्रोडक्ट को, ठीक है, तो आपने भी क्या करना होगा, आपने देखो ये बता रहे कि सिक्स केस, केस पैक मतलब ये है कि एक कार्टन में इसकी छह बोतल मौजूद है, जिस तरह हम ड्यू पेप्सी आप देखते हो ना, एक एक कार्टन में जिस तरह अच्छी अच्छी बोतल मौजूद होते हैं, वो भी केस पैक होता है। इसी तरीके से ये भी जो है केस पैक होता है, लेकिन एक ही पैकेट में चार चार ऐसी बोतल रखे हुए तो है, तो ये बता देता है आपको कि ये केस पैक है कितने का, सिक्स का, यानी एक डब्बे में या एक केस में छह बोतल मौजूद है। इसके अलावा ये आपको बता रहा है कि ये इन स्टॉक है, यानी आप इसको परचेस कर सकते हो। यहाँ पर आपको बता रहा है कि इसका जो प्राइस है वो 5.50 है, ठीक है। ये कह रहा है कि आप कम से कम छह बाय कर सकते हो, इससे बाय कम नहीं कर सकते। प्रोडक्ट कोड, ये इनका अपना कोड होता है, ठीक है, जिसको यूपीसी भी कह सकते हो आप, ये इनका टाइटल होता है, ठीक है। इससे पिछली वीडियो में मैंने ये सारे डिटेल से आपको डिस्कस किया था कि हम सप्लायर को हंट किस तरह, सॉरी प्रोडक्ट को किस तरह हंट करते हैं। तो अगर आपने उस वीडियो को सही तरीके से नहीं देखी तो आप देख लो, तभी आपको ये चीज़ें समझ आएगी, सही है। अब लेट सपोज मैं इसको परचेस करता हूँ, तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ कि भाई मुझे कम से कम दस केसेस चाहिए, ठीक है। दस केसेस चाहिए तो कितने यूनिट्स हो गए, ये सिक्सटी यूनिट्स हो गए, because एक केस में सिक्स यूनिट है तो दस केसों में कितने यूनिट्स हो गए, सिक्सटी यूनिट्स हो गए, ठीक है। मैं इसको एड टू कार्ट करता हूँ। Successful you have added one litre body wash pump, okay. ये अभी एड टू कार्ट में है, तो यहाँ पर मैं जाऊंगा एड टू कार्ट में, यहाँ पर कहा है, देखो ये रहा एड टू कार्ट, इस पर मैं क्लिक करूंगा, ठीक है, चेकआउट पे क्लिक करूंगा। अब देखो यहाँ पर आपको बता रहा है कि आप रजिस्टर्ड अकाउंट हो, तो मैंने कहा because इसके साथ मेरा अकाउंट ओपन है तो मैं इसको बताऊंगा कि हाँ मैं रजिस्टर्ड अकाउंट हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लॉगिन पे क्लिक करूंगा, because account जब आप जब तक आपका अप्रूव ना हो तो ये लोग आपसे मतलब डीलिंग नहीं करते, सही है ना। अब ये कह रहा है कि बिलिंग एड्रेस कौन सा होना चाहिए, तो मेरे पास तो ऑलरेडी एड्रेस था, मैंने इसको एंटर किया था, तो यहाँ पर मेरा एड्रेस शो हो रहा है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर एड्रेस शो करूंगा, बिलिंग एड्रेस। याद रखो बिलिंग एड्रेस वो एड्रेस होता है जो जो आपके नाम पे इनवॉइस बनता है। जब आप दुकानदार के पास जाते हो उसको कहते हो ना कि भाई मेरे नाम पे इनवॉइस बनाओ, तो वो आपको बिलिंग, उसको बिलिंग एड्रेस कहते हैं, ठीक है। डिलीवरी एड्रेस या जो है ना शिपिंग एड्रेस उसको कहते हैं जहां पर आप अपने माल को शिप करते हो, ठीक है। तो इसको भी मैं कंटिन्यू करता हूँ। इसके बाद देखो डिलीवरी डिटेल, अभी मैंने आपको बता दिया ना कि बिलिंग एड्रेस में आपने एलएलसी पे जो एड्रेस लिखा होता है वो लिखना है, डिलीवरी एड्रेस में भी आपने वही एड्रेस लिखना है जो कि एलएलसी पे हो, because इस वक्त आपके पास तो शिपिंग एड्रेस नहीं है ना। अगर आपके पास शिपिंग एड्रेस ऑलरेडी हो तो आप यहाँ पर शिपिंग एड्रेस इंक्लूड करो। ज्यादातर लोगों के पास शिपिंग एड्रेस नहीं होता, बाद में उसके पास शिपिंग एड्रेस आ जाता है जब वो शिपमेंट प्लान क्रिएट करता है amazon पे, तो वहां पर आप उसको शिपिंग एड्रेस आ जाता है तो वह यहाँ पर इसको पेस्ट कर देता है, ठीक है। जब आप फिर फर्दर सप्लायर से बात करते हो तो उसको आप इसको एडिट कर सकते हो, वो कोई इशू नहीं है। तो इसको भी कंफर्म करो।
डिलीवरी मेथड क्या है? ये कहता है कि we will contact you with the shipping charges after your order has been received. ये कहता है कि जब हम हमारे पास ऑर्डर आ जाए आपका तो फिर हम आपको बता देंगे कि शिपमेंट पे कितना चार्जेस आएगा, यानी इसकी गोदाम से amazon के गोदाम तक कितना खर्चा आएगा, ठीक है ना। तो अभी तक तो इनको पता नहीं है because हमने इसको एड्रेस नहीं दिया, सॉरी हमने इसको ऑर्डर नहीं दिया। तो जब हम इसको ऑर्डर करेंगे तो ये लोग फिर एस्टिमेट लगा लेंगे। तो इसको भी मैं कंटिन्यू करता हूँ। पेमेंट मेथड क्या है? We will contact you for payment method after your order has been received. ये कहता है कि हम तब तक आपको पेमेंट कर, पेमेंट का बता देंगे जब तक आप इस ऑर्डर को प्रोसेस करोगे। तो हम कहते हैं कि ओके, इसको टर्म एंड कंडीशन को ओके करो, कंटिन्यू के बटन पे क्लिक करो। अब ये कह रहा है कि Dove one litre body wash pump, ये इसका मॉडल है, दस क्वांटिटी है, एक क्वांटिटी जो है फाइव फिफ्टी का है, ठीक है। ओके सॉरी, यहाँ पर एक छोटी सी मिस्टेक हो चुकी है, इसको मैंने दस ऑर्डर किया है, ये केस पैक इसको मैं सिक्सटी करता हूँ, ये माने देखो यहाँ पर दस किया है, इसको मैं अगेन कर सकता हूँ। चलो ठीक है, ये एक ऐसे भी डेमो था ना, फिर यहाँ से आप कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। यहाँ पर मैं कह रहा है कि दस क्वांटिटी है, एक जो है फाइव फिफ्टी का है, ठीक है, फाइव पॉइंट फाइव जीरो का टोटल कितनी बन गई, फिफ्टी फाइव डॉलर बन गए, ठीक है। सब टोटल टोटल इसको आप कंफर्म कर लो। यहाँ पर आप जब ऑर्डर करोगे तो अपनी क्वांटिटी को देखा करो, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने दस क्वांटिटी ली है, तो it means कि यहाँ पर पचपन डॉलर का ऑर्डर बन रहा है। क्योंकि इनका जो एम ओ क्यू है मेरे ख्याल में वन थाउजेंड डॉलर है, तो ये ऑर्डर को एक्सेप्ट नहीं करेगा। तो लेट सपोज एक डेमो के लिए मैं इसको कंफर्म ऑर्डर करता हूँ। अब ये ऑर्डर जो है रिसीव हो जाएगा। देखो, your order has been successfully processed, you can view your order history by going to my account page. तो अभी ये जो है ना इसके अकाउंट में भी होगा और आपकी ईमेल पे भी एक वो आ जाएगा, एक ईमेल आ जाएगा। मैं भी आपको प्रैक्टिकली समझाता हूँ, एक सेकंड। यहाँ पर आपको बता देगा कि आपका ऑर्डर प्रोसेस हो चुका है, सही है। ये तकरीबन पाँच से दस मिनट लगेंगे। तो ये आपके पास एक ईमेल आएगा, तो उस ईमेल में आपका ऑर्डर प्लेस होगा। फिर उस ईमेल में आप इसको बताओ कि भाई हम पेमेंट किस तरह करें, तो ये आप लोगों को एक शीट देगा। उस शीट में जो है उसका जो बैंक का डिटेल वगैरह सब कुछ मौजूद होगा। या आपको, या वो आपसे कहेगा कि आप मुझे अपना क्रेडिट कार्ड का जो डिटेल है वो सेंड करो, तो आप उसको सेंड करो, बेशक उसको सेंड करो, ठीक है। जो ऑथेंटिक डिस्ट्रीब्यूटर होता है वो आपके डेबिट कार्ड को या क्रेडिट कार्ड को मिसयूज नहीं करता, सही है ना। तो आप इसको प्रोवाइड करो इन्फॉर्मेशन, लेकिन बशर्त ये कि वो डिस्ट्रीब्यूटर ऑथेंटिक हो।
तो ये इस तरह हम ऑर्डर प्लेस करते हैं। दूसरा कौन सा तरीका होता है? दूसरा जो तरीका होता है वो है आप यहाँ पर इसके पास एक शीट होता है, यानी आप एक एक प्रोडक्ट को तो सर्च नहीं कर सकते ना, इसमें तो हजारों प्रोडक्ट्स है, एक एक प्रोडक्ट को सर्च करना बहुत ही मुश्किल काम है। तो सबसे इम्पोर्टेंट क्या है, इम्पोर्टेंट ये है कि ये लोग आपको दो तरीके बताते हैं। वो एक तो ये बताता है आपको कि भाई यहाँ पर बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट्स है, इसमें अपने लिए प्रोडक्ट को ढूंढो और यहाँ से ऑर्डर प्लेस करो। दूसरा तरीका क्या है कि ये आपको कहता है कि यहाँ से प्रोडक्ट को जो लिस्ट है यूपीसी, ठीक है ना, जो लिस्ट एक शीट देता है उस शीट में सारे प्रोडक्ट्स होता है, तो आप उन प्रोडक्ट को स्कैन करते हो और उसमें अपने लिए प्रॉफिटेबल प्रोडक्ट को फाइंड करते हो और वो इसको सेंड करते हो कि भाई मुझे ये प्रोडक्ट चाहिए। तो इसकी बनिस्बत शीट वाला जो काम है वो बहुत ही ईजी है, बिकॉज वो आपसे टाइम भी बहुत कम लेता है और बहुत ही सिंपल है, ठीक है ना। तो दोनों तरीके बेस्ट है, दोनों तरीकों से आप कर सकते हो, कोई इशू नहीं है, सही है ना, दोनों तरीके बेस्ट है। एक तो आप वेबसाइट से कर सकते हो, दूसरा तरीका क्या है, आपको एक शीट देगा, ठीक है, उस शीट में आपने क्या करना होगा, उसमें अपने लिए प्रॉफिटेबल प्रोडक्ट को निकालना होगा, ठीक है, और आपने उसको मेल करना होगा। मैं आपको एक शीट शेयर करता हूँ, एक सेकंड। देखो इस तरह का एक शीट होगा, ठीक है। अब देखो इसमें जो है यूपीसी कोड सब कुछ यहाँ पर मौजूद है।